आयोध्य लाइब यूट्यूब चैनल में आप से भी का हर देख स्वागत है आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे नंदा, भद्रा, जया, रिक्ता और पूर्णा तिथियों के बारे में और जानेंगे की इन तिथियों में कौन-कौन सा कारे करना बहुत ही शुबदाई होता है हिंदू सास्त्र के अमसार तिथियों को मुख रुप से पांच भागों में बाटा गया है ये पांच भाग है नंदा, भद्रा, जया, रिक्ता और पूर्णा करम अमसार पहली तिथि यानि परतिपदा होगी नंदा, दुत्या यानि दूज होगा भद्रा, तृत्या होगा जया, और चतुर्थी होगा रिक्ता और पूर्णा होगा पंच भी इसके बाद पुन इसी तरह चलता रहेगा अब जानते हैं कि इन तिथियों में कौन-कौन सा कार्य करना चाहिए तो सबसे पहले बात करते हैं नंदा तिथि के बारे में परतिपदा, श़ष्टी और एकादसी तिथि को नंदा तिथि कहा जाता है इन तिथियों में वैपार वैवसाय सुरू किया जा सकता है भवन निर्मान कारियर सुरू करने के लिए यह तिथि सबसे सर्वेशेष्ट माने जाती है तो आईए अब जानते हैं दूसरी तिथि यानि भद्रा तिथि के बारे में दूज, सत्तमी और तिथि को भद्रा तिथि कहा जाता है इस तिथि में धान और अनाजना, गाय, भैस और वहन खरिदना बहुती शुब माना जाता है इसमें खरदी गई वस्तू के संख्या बढ़ती रहती है आप जानते हैं तीसरी तिथि यानि जया तिथि के बारे में तिरतिय, अश्टमी और त्र्योधिसी तिथि को जया तिथि कहा जाता है इन तिथिओं में सक्ति शंग्रह, कोट केचीरी के मामले निपटाना, सस्त्र खरिदना और वहन खरिदना जैसे काम करना बहुती शुब मान जाता है अब जानते हैं चोथी तिथी यानि रिक्ता तिथी के बारे में चतुर्थी, नौमी और चतुर्दसी तिथी को रिक्ता तिथी कहा जाता है इन तिथियों में ग्रहस्तों को कोई भी कार नहीं करना चाहिए तंत्र, मंत्र, सिद्धी के लिए ये तिथियां शुभ मानी जाती है अब जानते हैं पांचवी तिथि यानि पूर्णा तिथि के बारे में पंचमी, दसमी और पूर्णा मासी को पूर्णा तिथि कहा जाता है इन तिथियों में विवाह, भोज, आदी कार को या जा सकता है अब जाते हैं सुन्य तिथियों के बारे में इन पांच परकार की तिथियों के इलावा कुछ तिथियों को सुन तिथि भी माना जाता है इन तिथियों में विवाकारे नहीं किये जाते बाकि अन्यकारे किये जा सकते हैं ये तिथिया है तो आज के लिए बस इतना ही जल्दी मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ तब तक आप खुश रहें आनंद में रहें भगबान का भजन करते रहें जो ये वीडियो आपको अच्छी लगे तो इसे लाइक जरूर करें आगे से आगे शेयर करें आपको कोई भी सुझा हो तो हमें नीचे कोमेंट बोक्स में कोमेंट करना मिलकुल भी ना भूलें आपको अच्छी लगे वीडियो आपको हमें रहें